मादा दर्चा अती मादा स्थान मनुख दी जिंदगी वी सब्तों एहम होंदा है मादा दर्चा अती मादा दर्चा अती मादा दर्चा अती हमेशा ही दीन दुख्यां दी सहाईता लेगा आज आपची दे चंगी संसकारां दे आपची दा परिवार चाल रहा है अती समाज वीच नामना खट रहा है आती सबसंग्ता नो उस परंपिता परमातमा दी दर्चाय मारक दे चल्लन दी सिख्या देती इस मोके वटी गिंती वी संग्ता तो इलावा कई उच सक्षुईता ने शुर्कत कीती वाते को सक्षुईता वलो शिर्मती गुर्प्यारी हुणा दे कीते कमानू जाद कर दे होई उनानू शर्दा दे फूल पींट कीते के मावा ठडिया छावा छावा कोण करे मावा दे घर जाने लोगो कोण भरे मावा ठडिया छावा छावा कोण करे मावा ठडिया छावा छावा कोण करे मामा दे हर जाने लोखों कोने भरे याद करने पच्छपन के गोंते में जब छोटे थे माम हमारी हर माद मांग दी के पुद्ध कपुद्ध बने सोवारी मारे दी माँ बनके सुख सुखानी खैरा मंग दी फेर फेर के बनके एक माही है आज दल के समय के तर हर जीव धन कमाने के दर्व्यस्त है जब आपिस भर को लोटता है तो रास्ते के दर बितर दोस्त मिनते हैं पूछते हैं कि आज कितना कमा करके लाए हो धर आता है बच्चे पूछते हैं पिता जी क्या लेकर के आए हो धर पतनी पूछती है कितना बचा करके लाए हो लेकिन घर के कौने में मा बैठी है वही पूछती है बेटा सुबे से गया है कुछ खाया है या नहीं खाया है नहीं मिलेंगे ऐसे रिष्टे पूछती का कूत बड़े सोवारी मारे दी मा बढ़के सुक सुखा दे खैरा मक्ते फेर फेर के बढ़के मा कभी नहीं कहती मेरा मेटा बुरा है मा कभी नहीं कहती बच्चा चाहे जितना मर्जी मलायक हो लोग आ करके कहीं आपके बेटे ने ये खाम किया है लेकिन मा कभी मानने के लिए तयार ही नहीं है पुद्ध कपुद्ध बड़े सोवारी मारे दी मा बढ़के सुक सुखा दी खैरा मक्ते फेर फेर के बढ़के उद्ध मेरे दो तलियां बाबा रैड परे उद्ध मेरे दो तलियां बाबा रैड परे मामा दे हर जाने लोगों कोने भरे उद्ध न जारे हत किसे दे सिर तो मामा दा उद्ध न जारे हत किसे दे सिर तो मामा दा उद्ध न जारे हत किसे दे सिर तो मामा दा उद्ध न जारे हत किसे दे सिर तो मामा दा जिर तो मामा दा विडियां में दियां जांगा पुत्रामों वालो रियनाल सुलाती अगर घर घर ऐसे सुसकार देने वाली माबों तो मैं कहती हूँ कि ये भार्त देश एक स्वर्ग देश मत जाए जिनके बच्चों में किसी परकार का कोई भी अबबन नहीं ना किसी ने कभी शराब को देखा ना कभी किसी ने ताश को देखा ना कभी किसी ने कुछ संगती को देखा ऐसे सुसकार देए इस माब है ये एक मानी एक तो जे तो शाक शाक जगबबा का ही रूप थे क्योंकि जिसने ऐसे परवार को पैदा कि कहते हैं कि वो माँ घर वैठे ही मरी की समान है जैसे किसी ने कहा कि एक चलते हुए राही को देखा उसके पेट के ऊपर लिखा हुआ था कि मैं जेव करता हूँ जब उसको देखा तो किसी ने पहचांग लिया कि ये तो उसका बेटा है उसकी मां का नाम पुचारण किया पाप किया एक बच्चे में और घर बैठी मां बढ़ना हो रही है तो ऐसे बच्चे की मां क्या अमर कहलाएगी वो जीते जी मूश पाएगी वो जीते जी घर में बैठी ही अपने आपको उससे ही कि है परमात्मा मैं मेरे को क्यों नी ले जाता क्यों कि मेरा बच्चा आज गली गली में मेरा नाम पर नाम रहा है लेकिन एक बच्चे ने पुन करम किये जैसे हमारे शोग ठाकर जी खाली शोग ठाकर नहीं जितने भी भाई हैं अगर इनकी व्याप्शों की जाए तो आज गली-गली में इस शोग सवार को देखके ही पता चलता है कि वो मां थी चा जगदंबय का रूप थे ऐसी मां का जाना केती है कि स्वर्ग में भी भूलों की वर्शा होती है तो कि स्वर्ग के देवी देटा भी कहती है कि आपने कितनी सुंदर संतान पैदा की कि आज घर घर में उस मां की चल जाए परिवार दे बारे मैं तकी हमां मारा जिने जो गला सनाईया ने परहर देज कोई शाक नहीं है कि एक ऐसा परिवारा स्लेम टाब्री वे विच कि सटे वड़े पाई साव शोब ठाकुर जी उनना दे सारे जड़े ब्रदर ने चाहे सारियां पापियां माता जी मुँ रभू ने अपने चर्ना दे बिच पुला ले और इलज कोई शाकी नहीं है कि जदो भी इस परिवार दे बिच गहें हैं माता जी को लोगी बहुत सारा शीरवार दे लिए और देख़र दो मिलिया है कि जदो माता जी दे पैरी हाथ लिगाना तर सिरफ कोई समाश्ता भी कम नहीं है है अब मिनुगा यार दे खालत इत्खार साथ बेफिकर हो के कहतें जिया कि काले कोई वी एगर इंसान ग्रियों गुर्भा आंदा तो बेफिकर को केतर बेज देगार कोई टेंशन नी पानी तुमारी दे और एहो जे करम मैं समय दा की संस्कार सब्सक्राइब अपना परिवार इनों पाना मनंदा बलबक्षिंग ओम शांती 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 कर दो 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 कर दो